अगर किसी को टेररिस्ट घोषित किया जा सकता है तो सिर्फ और सिर्फ इसराइल की गवर्नमेंट्स को किया जा सकता है। जहाँ तक पाकिस्तान का सवाल है, मैं बहैसियत मुस्लिम के ये चाहता हूँ कि हम लोग पाकिस्तान पे अटैक करें और उसको वापस अपने में मिला लें। मुसलमानों की बात ना करें, मुसलमान इस देश की रीढ़ की हड्डी हैं। आज हमारा देश सबसे बड़ा, सबसे ताकतवर देश होता नहीं होता। अगर पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया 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 ही होते, भारत ही होते, तो आज हम अमेरिका से ज़्यादा ताकतवर होते। इसलिए हम चाहते हैं कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया दोबारा एक हो। मैं आपसे इसका जवाब पूछ रहा हूँ कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर जो वॉर डिक्लेयर कर रहे हैं, वॉर दो देशों के बीच में होती है, टेररिज्म अगर होता तो वॉर डिक्लेयर करते हो, वॉर डिक्लेयर नहीं होती ना, फिर वो बोलते हैं हम कोई एक्शन कर रहे हैं। तो जब जो हमास को इसराइल गवर्नमेंट के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट्स हैं हमास से, क्योंकि वहाँ पे वो वो इलेक्टेड गवर्नमेंट है, उनकी सेल्फ रूल्ड है वहाँ पे, तो इस बात को क्या ये सब नाम निहाद जर्नलिस्ट नहीं जानते? इस बात को नहीं जानते कि अगर किसी को टेररिस्ट घोषित किया जा सकता है तो सिर्फ और सिर्फ इसराइल की गवर्नमेंट्स को किया जा सकता है, और वो भी क्यों? क्योंकि यूएन जनरल असेंबली ने, सिक्योरिटी काउंसिल ने कितने रेजोल्यूशन पास किए हैं इनके खिलाफ, तो टेररिस्ट कौन होगा अगर हो सकता है तो? मैं भी ये कह रहा हूं कि ये जो वॉर में हो रहा है, ये वॉर क्राइम्स हो रहे हैं, और ये कोलेट्रल डैमेज क्या होता है? वो वो क्राइम्स नहीं होते। कोलेट्रल जो डैमेज जिसको बताती है पूरी ये मीडिया, ये सो कॉल्ड न्यूट्रल मीडिया अपने आप को कहने वाली, कोलेट्रल डैमेज डैमेज क्या होता है? इसराइल के लिए कोलेट्रल डैमेज जो जायनिस्ट फोर्सेस कर रही हैं वो कोलेट्रल डैमेज है। जो बच्चे, जो जहां पे लोग रह रहे हैं जिनका कुछ लेना देना नहीं है जंग से, सिविलियंस के ऊपर बॉम्ब डाल के, क्या बॉम्ब डालना वॉर क्राइम है और बंदूक चलाना वॉर क्राइम नहीं है, वो टेररिज्म है। तो ये मास मर्डर्स जो हो रहे हैं ये टेररिज्म नहीं है।
लेकिन सर
मैं तो खुद कह रहा हूँ ना ये वॉर वॉर क्राइम्स हैं। तो ये ये जो आदमी इतनी इतनी न्यूट्रलिटी नहीं रखता, इतनी ईमानदारी नहीं रखता, उसको जर्नलिस्ट कहना जर्नलिस्ट की बेइज्जती है।
सर आपसे आखिरी सवाल कि कुछ लोग भारतीय मुसलमान को इस संदर्भ में देख रहे हैं कि आज भारतीय मुसलमान फिलिस्तीन का समर्थन कर एक तरह से टेरर का समर्थन कर कर रहे हैं। हो सकता है कल हो के पाकिस्तान अगर भारत पे अटैक कर देता है तो वो कल हो के पाकिस्तान का ही समर्थन करेंगे क्योंकि वो मुसलमान है इसलिए उनका समर्थन करेंगे। इस तरह के तर्क दिए जा रहे हैं।
मैंने दो एग्जाम्पल दिए ना, आपने सारे एग्जाम्पल दिए, मैंने तो सारे प्रधानमंत्रियों के एग्जाम्पल दिए, भारत की जो ऑफिशियल पॉलिसी है उसका एग्जाम्पल दिया, अटल बिहारी वाजपेयी जी का आपने एग्जाम्पल दिया। ये भारत की पॉलिसी है इसलिए हम फॉलो कर रहे हैं। जहां तक पाकिस्तान का सवाल है, मैं बहैसियत मुस्लिम के ये चाहता हूँ कि हम लोग पाकिस्तान पे अटैक करें और उसको वापस अपने में मिला लें। हम लोगों को बांग्लादेश से तो बात करके ही वो वापस मर्ज हो जाना चाहिए। हर एक मुस्लिम इस देश का जो जो सही मुस्लिम होगा, जो किसी ना किसी तरीके से आरएसएस द्वारा बहकाया नहीं गया होगा या आरएसएस का एजेंट नहीं होगा, वो पाकिस्तान के एग्जिस्टेंस से ही नफरत करता होगा। ये हमारा पाकिस्तान के लिए स्टैंड है, ये हमारा स्टैंड है। दूसरा स्टैंड ये है कि हमें पता है और हम इस बात को कहते हैं कि आईएसआईएस टेररिस्ट हैं, दाएश टेररिस्ट हैं, हम ऐलान करते हैं ना। और हम लोग तो यहाँ से उनका मुकाबला करने इराक भी जाना चाहते थे ना पीसफुल तरीके से, तो भारत सरकार ने रोका था। तो मुसलमानों की बात ना करें, मुसलमान इस देश की रीढ़ की हड्डी हैं, रीढ़ की हड्डी हैं फाइनेंशियली भी और दूसरे तरीके से भी। पाकिस्तान से चाहे कारगिल युद्ध हो, कोई भी युद्ध में, चाहे कैप्टन हमीद हो, ब्रिगेडियर उस्मान हो, आगे रह के लड़ेंगे, क्योंकि हमारा देश है और पाकिस्तान एक एक्सीडेंट है जिसको हम खत्म करना चाहते हैं, उसको हम ठीक करना चाहते हैं। जिन्ना और आरएसएस ने मिलकर पाकिस्तान बनाया था, उस गलती को जो देश के खिलाफ थी, आज हमारा देश सबसे बड़ा, सबसे ताकतवर देश होता नहीं होता अगर पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया, इंडिया, इंडिया ही होते, भारत ही होते, तो आज हम अमेरिका से ज्यादा ताकतवर होते, आज हम रशिया से ज्यादा ताकतवर होते, आज हम चाइना से ज्यादा ताकतवर होते, आज हम पूरे you, EU से ज्यादा, यूरोपियन यूनियन से ज्यादा ताकतवर होते। इतनी बड़ी साजिश है, इसलिए हम चाहते हैं कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया दोबारा एक हो और इस देश में ये देश जो है दुनिया का लीडर बने, ऑटोमेटिकली ओवरनाइट लीडर बन जाएगा। तो ये है मुस्लिम सोच जो हम लोग बताते हैं। ये तो आरएसएस और जिन्ना ने मिलके हमारे देश के टुकड़े कराए और उसका सबसे ज्यादा नुकसान अगर किसी ने भुगता है तो वो मुसलमानों ने भुगता है। सबसे ज्यादा बर्बाद हुए हैं तो वो मुसलमान हुए हैं, उसके बाद सिख कम्युनिटी हुई है, उसके बाद ट्राइबल्स हुए हैं, उसके बाद शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी हुई है, उसके बाद ओबीसी कम्युनिटी हुई है। ये सारा जो मनुवाद आज भी जिंदा है ना, ये अधूरे भारत में, पूरा भारत है पाकिस्तान और बांग्लादेश को मिला के, ये अधूरे भारत में फिर किसी चाइना की हिम्मत होती जो हमसे अक्साई चीन ले लेता, फिर किसी चाइना की हिम्मत होती जो हमसे अरुणाचल ले लेता हमारा, फिर किसी चाइना की हिम्मत होती जो अभी ये मोदी जी के राज में 2000 किलोमीटर जमीन हमसे छीन लेता। तो ये है भारत के मुस्लिम्स। हम उस गलती को सही करेंगे, जिन्ना और आरएसएस ने जो गलती की थी देश के साथ, जो साजिश की थी, उसको सही करेंगे। ये मुस्लिम्स का स्टैंड है पाकिस्तान के बारे में।
लेकिन सर हमास का जब हमास का जो अटैक हुआ है उसके बाद अगर कोई भी मुसलमान फिलिस्तीन के लिए लिख रहा है तो उनको न जाने कौन कौन से शब्दों से संबोधित किया जा रहा है।
वो सब ये मुस्लिम देशों से हमारी दुश्मनी कराना चाहते हैं, वो चाइना और पाकिस्तान के एजेंट हैं। मैं ये बार बार बात कहता हूँ, जो इंडिया की पॉलिसी को इसराइल की तरफ है, मैंने अभी आपको उसके फायदे और नुकसान गिनवाए हैं, अभी इसराइल की तरफ शिफ्ट करना चाहता है, वो चाइना और पाकिस्तान का एजेंट है जो इंडिया को कम कमजोर करना चाहता है, हमारे रिश्ते हमारे फ्रेंडली कंट्री से, जिनसे हमारे सदियों से फ्रेंडली रिलेशन है, उनसे खराब करना चाहता है।